हिल गया था अमेरिका, कांपा था पाकिस्तान, चाइना भी दहल गया था। दोस्तों, यह पोखरण आप देख रहे हैं, जब 11 मई उन्नीस सौ अंठानवे में अटल बिहारी वाजपेयी के प्रधानमंत्रित्व काल में यहां परमाणु परीक्षण हुआ था। आप एक बार पोखरण को देख लीजिए। और हम इस समय रेलवे स्टेशन पर हैं। मैं बताऊंगा उसके बारे में कि यह जैसलमेर का वह इलाका जहां 250 मील तक पूरी तौर पर धूल उड़ने लगी थी, रेत यहां आसमान में चले गए थे और अमेरिका को एहसास हो गया कि भारत कमजोर नहीं है। अटल बिहारी वाजपेयी ने उन दिनों कहा था कि हम आंख मिला करके विश्व के सामने आंख मिलाना चाहते हैं, किंतु हम मैत्रीपूर्ण व्यवहार भी चाहते हैं। हम कमजोर नहीं है, इस बात का एहसास वैश्विक स्तर पर हम कराना चाहते हैं। दोस्तों, यह पोखरण आप देख रहे हैं और यहां जो रेलवे लाइन है इसके आगे कोई रेलवे लाइन नहीं है। राजस्थान के जैसलमेर का पोकरण जो 11 मई उन्नीस सौ अंठानवे में पूरे वैश्विक स्तर पर चर्चा में आया था, लोगों ने जान लिया था। हालांकि इंदिरा गांधी जी ने भी उन्नीस सौ चौहत्तर में परमाणु परीक्षण कराया था। उसके बाद अटल बिहारी वाजपेयी जब तेरह दिन की सरकार में आए थे तो उन्होंने मन बनाया था कि हम ऐसा करेंगे। कलाम साहब उस सम, उस समय डीआरडीओ के प्रभारी हुआ करते थे और आपसी सहमति बनी, कोई जान नहीं पाया। एक बार होना था तो लोग जान गए, अमेरिका जान गया और प्रतिबंध के कारण भारत को पीछे हटना पड़ा। लेकिन अटल बिहारी वाजपेयी ने इस परीक्षण को कराया और लगातार पहले पहले परीक्षण, एक बार इधर भी आप देख लीजिए, यह रेलवे स्टेशन आप देख रहे हैं और यह मरुस्थल का इलाका। दोस्तों, जहां परीक्षण हुआ था उस स्थान पर जाना वह सेना के घेरे में है। कब परीक्षण होगा, फिर कब उसको इस तरह से प्रयोग करेंगे, कहना काफ़ी कठिन है। इसलिए हमने रेलवे स्टेशन को चुना। जैसा कि मैंने बताया, इधर से आप देखेंगे रेलवे लाइन आगे नहीं जाती है, यानी हम अंतिम रेलवे स्टेशन पर हैं। यह जोधपुर से यहाँ ट्रेन आती है और रामदेव से आती है, फिर यहीं से वापस हो जाती है। एक छोटा सा स्टेशन जिससे केवल फौजी जाते हैं, या फौजियों का इलाका है और फौजी यहाँ से घर जाते हैं, यहाँ से अन्य स्थानों पर कूच करते हैं। रार नहीं ठानूंगा, हार नहीं मानूंगा, रार नहीं ठानूंगा, हार नहीं मानूंगा, काल के कपाल पर लिखता मिटाता हूं, गीत नए गाता हूं। इस तरह से कहा था अटल बिहारी वाजपेयी ने। और कलाम साहब ने कहा कि कमजोर राष्ट्र के तरफ हर लोगों की दृष्टि होती है और हर लोग उसे डराना चाहते हैं, धमकाना चाहते हैं, इसलिए हम कमजोर नहीं रहना चाहते। दोस्तों, अमेरिका परमाणु परीक्षण करेगा, उन किसी को दिक्कत नहीं है, चाइना करेगा किसी को दिक्कत नहीं है, शक्तिशाली राष्ट्र करेंगे किसी को दिक्कत नहीं है, लेकिन भारत करेगा तो सब लोग मना करेंगे, क्योंकि हम पाकिस्तान के बॉर्डर पर हैं। चूल हिल गई थी। नौ बजे के लगभग परीक्षण होना था, एक बटन दबानी थी, लेकिन उस समय आ, कुछ और वैज्ञानिक परीक्षण करके बताए कि साहब हवाएं बहुत तेज चल रही हैं, ऐसे में यह परीक्षण करना ठीक नहीं रहेगा। तीन बजकर पैंतालीस मिनट जैसे ही होता है और बटन दबाई जाती है, एक के बाद एक परीक्षण होता है और वैश्विक स्तर पर हलचल मचती है। दोस्तों, आपने जाना होगा इसको, प्रतियोगी परीक्षाओं की तैयारी कर रहे बच्चे इस बात को बखूबी जानते हैं कि 6 अगस्त 1945 और 8 अगस्त 1945 को जो जापान में बम विस्फोट हुआ था उसकी हालत क्या हुई। लोगों के चमड़े ऐसे उड़ रहे थे जैसे धोती और गमछा आप साफ करके और हवा में लहराएं, तेज हवा में जैसे सूखते हैं वैसे ही लोगों के चमड़े उड़ रहे थे। आज भी उसका दुष्प्रभाव है। दुष्प्रभाव तो इसका भी हुआ। हमने कई जगह बातचीत किया एक मेडिकल स्टोर पर, चूंकि मौसम की प्रतिकूलता के कारण थोड़ा सा शिकार मैं भी हुआ हूँ, जब चला तभी दिक्कत थी, लेकिन सब ठीक ठाक हो जाएगा। हवाएं सर्द है यहाँ और कुछ बूंदाबांदी भी हुई, बूंदाबांदी के बाद गलन बढ़ गई है, चूँकि हम इस समय इस समय धूप निकली हुई है लेकिन सर्द हवाएं हैं और बर्फीला, मतलब जैसे ऐसे मौसम है जैसे दिक्कत हो रही है। बहरहाल तो इस तरह से जो समय चुना गया था, और हाँ जो जापान में हुआ था, जापान को संभलने में आज तक जापान उसका दुष्प्रभाव झेल रहा है, लेकिन हमारी कमजोरी का नाजायज फायदा अन्य राष्ट्र जो हमारे ऊपर बुरी नज़र से देख रहे हैं, उनकी दृष्टि ठीक हो जाए और हमारी औकात का पता उसे लग जाए, यही कारण था अटल बिहारी वाजपेयी और कलाम साहब सहित तमाम जो वैज्ञानिक थे, जो रक्षा विशेषज्ञ थे, जो इस महान कार्य में जिन लोगों ने अपनी महती भूमिका निभाया था, सभी को विनम्र भाव से आज वह लोग नहीं रहे। बहुत से लोग हो सकता है कोई जिंदा हो। अभी 11 मई अंठानवे का दिन तो बहुत लंबा हो गया, तो ऐसे में आप विनम्रता के साथ हम आप सभी दोस्तों को प्रणाम करते हैं और ऐसे तमाम स्थलों पर हम जाएंगे, दिखाएंगे। यह पवित्र मिट्टी है जिसका नमन करता हूँ यहीं से, और राजस्थान की वह धरती जो वीरों की धरती है, बहादुरों की धरती है, राष्ट्रीय आंदोलन में महान भूमिका निभाया है इस माटी ने, और परमाणु परीक्षण करके वैश्विक स्तर पर अपनी ताकत का एहसास करा करके अपना लोहा मनवाया है। तो इस धरती को नमन और ऐसे महापुरुषों को विनम्रता से प्रणाम करता हूं। मैं हूं Brajbhushan Dubey, YouTube channel Brajbhushan Markandey से विनम्रता के साथ सादर नमस्कार। बहुत बहुत धन्यवाद।